दोस्तों, मुझे रिसेंटली एक भाई का कमेंट बार बार देखने को मिल रहा है कि सर हमारी मादा khargosh ने ज़मीन के अंदर बिल बनाकर बच्चे दे दिया है, अब क्या करें? कैसे जाने कि कितने बच्चे दिया है और उसको दूध पिलाया है या नहीं? क्या हम बच्चों को मिट्टी खोद कर बाहर निकाल सकते हैं? और अगर खोद कर बाहर निकालेंगे तो बच्चों को कोई नुकसान तो नहीं होगा? तो गाइज, अगर आपके पास भी मादा khargosh है और बच्चे देने वाली है या आपकी ऐसी ही कोई कंफ्यूजन है तो आप भी बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ बिना स्किप किए एंड तक। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के मौर्य और आप देख रहे हैं RK pet rabbit and animals. दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइस, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइस, मैं rabbit से रिलेटेड वीडियोज ही बनाता हूँ और आपको हमेशा यहाँ rabbit से रिलेटेड कुछ ना कुछ देखने और सीखने को मिलेगा। तो चलिए गाइस, बिना देर किए आज की वीडियो शुरू करते हैं। गाइस, जब मादा khargosh बच्चे देने वाली थी तभी उस समय आपको ध्यान देना चाहिए था और उसे एक नेस्ट बॉक्स बनाकर दे देना चाहिए था और साथ ही उसे मिट्टी में खोदने के लिए नहीं छोड़ना था। लेकिन गाइस, आपने ऐसा कुछ भी नहीं किया तो उसने ज़मीन के अंदर बिल बनाकर बच्चे दे दिए। और गाइस, जब बात करते हैं कि बच्चों को बिल से बाहर निकालना चाहिए या नहीं, तो गाइस बिल्कुल भी नहीं। गाइस, मादा khargosh बिल के अंदर भी प्रॉपर तरीके से बच्चों को दूध पिलाएगी। इसमें आपको जरा भी घबराने या उसे बाहर निकालने की जरा भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि गाइस आपको अच्छे से पता होगा कि जंगली khargosh वो हमेशा ज़मीन के अंदर बिल बनाकर ही बच्चों को जन्म देते हैं और वहीं उनको दूध पिलाते हैं, उसी के अंदर कवर करके रखते हैं। इससे उनके बच्चों को किसी भी प्रकार की हवा नहीं लगती है और बच्चे उनकी आंख खुलने तक बिल के अंदर ही रहते हैं और पूरी तरह से सेफ और महफूज रहते हैं। इसलिए गाइज आपको घबराने या उसे बाहर निकालने की जरा भी ज़रूरत नहीं है। आप रिलैक्स रहिए और बाहर से कोई शिकारी जानवर जैसे सांप, बिल्ली, कुत्ता, सियार, नेवला ऐसे कोई भी जानवर वहां ना जा सके, उस जगह की अच्छे से निगरानी करिए, नहीं तो वो बच्चों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। और गाइज, आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी मादा khargosh को दूध जनरेट करने वाला फीड ही दें, जिससे वो बच्चों को दोनों टाइम प्रॉपर तरीके से दूध पिला पाए और बच्चों की ग्रोथ अच्छे तरीके से हो सके। और गाइज, जहां मादा khargosh ने बच्चे दिए हैं आप वहां बार बार उसकी बिल के पास ना जाएं, नहीं तो डर की वजह से मादा khargosh बार बार अपने बच्चों के पास दूसरों को जाता देख वहां नहीं जाएगी और बच्चों को दूध भी नहीं पिलाएगी। ऐसे में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। और गाइज, अगर आप बाहर खोद कर उन्हें निकालने की कोशिश करेंगे तो ऐसे में आपको तो क्लियर पता नहीं होगा कि बच्चे कितने अंदर हैं, एक फीट, डेढ़ फीट या फिर और भी नीचे, तो ऐसे में उन्हें नुकसान पहुंचने का खतरा बना रहता है। इसलिए गाइज आपको उन्हें बाहर निकालने के लिए जरा भी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। बाकी गाइज आप अपने अकॉर्डिंग खुद ही देख लीजिए कि आपको कैसे बेटर लगता है, बाहर निकालना चाहिए या नहीं। लेकिन गाइज मेरा सजेशन हमेशा ना ही रहेगा। तो गाइज मुझे लगता है कि अब आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे और अभी भी कुछ बाकी है तो आप हमें rabbit से रिलेटेड किसी भी अन्य जानकारी के लिए कमेंट कर सकते हैं। हम आपके कमेंट का रिप्लाई देने की और आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो गाइज I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। आपके यार दोस्तों के पास भी rabbit है तो उन्हें भी शेयर कीजिए, जिससे जानकारी उनको भी मिल सके। तो चलिए गाइज, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक आप अपने पेट rabbit के साथ स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखिए, हमारे चैनल से जुड़े रहिए, उन्हें पानी पिलाते रहिए। हम आपके लिए ऐसे ही हेल्पफुल, जेन्युइन और नॉलेजेबल वीडियोज लेकर आते रहेंगे। जय हिंद।